तो आप सबी का स्वगत है हमारी आरजी टेक्निकल वोई यूटूब चैनल में आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि अगर आप लोग अपनी गैलरी में लॉक लगाना चाहते हो तो आप अपनी गैलरी को कैसे लॉक कर सकते हो या फिर कैसे पासवर्ड उसके अंदर लगा सकते हो बिना किसी अप के आपको यही आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चले फ्रेंट्स वीडियो स्टार्ट करते हैं और लेचलता हूँ अपने फोन के स्क्रीन पर वहां पर आप लोगों को अच्छी तरिके से समझा देता हूँ सो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में जैसे के आप लोगों को बताने वाला हूँ क merits लोग अपने गैलरी पर लॉक लगाना चाहते हो तो आप कैसे lock लगा सकते है तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने phone के settings के अंदर आना है जैसे आप phone के settings के अंदर आते हो उसके बाद यहाँ पर आपको एक option मिलता है fingerprint face and password का तो यहाँ पर आपको click करना जैसे आप इसके अंदर आ जाते हैं उसके बाद यहाँ पर एक option बिलता है privacy and app encryption तो यहाँ पर आपको इसके अंदर आना है और उसके बाद इसको आपको खोल लेना जो privacy lock होता है ठीक तो चले हैंसे मैं इसको खोल लेता हूं जैसे मैंने इसको खोला उसके बाद यह कुछ तरीके से खूल जाएगा उसके बाद यहाँ पर आप दिखोगी यह वह यह वाला application है तो इसको मुझे मैं एक लाँ करना है या फिर आप Rush को लक करना चाहूँ तो उससे भी लौ कर सकते हूं तो अभी तो मैं गैलरे को लौफ कर रहा हूं दでも पर मैंने इसको लॉक्त के उसके बद यहां पर आपको इसके ऊपर क्लिक करना है यहां पर आप देखोगी जो उपर वाला इसमें कह坏 जैसे आप इस स्क्रीन लॉक लग जाएगा ठीक है और उसके बाद इसके स्क्रीन is locked and app is closed sorry is closed यानि कि आप जब screen अपनी बंद करोगे यानि कि lock करोगे या फिर अपना जो app close करोगे तो उसके बाद lock लग जाना चाहिए और एक यहाँ पर है 1 minute after the screen is locked और app is closed यानि कि आप screen को lock कर लेते हो या फिर app को आप बंद कर देते हो उसके बाद 1 minute के बाद फिर lock लगेगा तो अगर आप 1 minute बाद लगाना चाहते हो तो इस पर click किजिए अगर आप चाहते हो कि जब मेरा screen lock हो या फिर मैं app से जब बाहर आ जाओ अप को close कर दूँ उसके बाद उसमें lock लग जाना चाहिए तो आप अपने इसाब से select करना तो मैंने beach वाला select कर लिया है उसके बाद अब हम यहां से हम home screen पे आ जाते हैं और अपना देख लेते हैं कहां पर है हमारी gallery application तो यहां पर आप देखोगे उपर मेरे को यहां पर देखने के लिए मिल रहा है तो जैसे हम यहां पर password डालेंगे उसके बाद हमारी gallery open हो जाएगी कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो उसके बाद यहां से भी मैं back आगया हूँ इसको अगर आपको दुबारा से बंद करना तो फिर से आपको यही पर setting पर आना होगा फिर आपको यहां पर privacy encryption के अंदर आना फिर यहां पर यह देख से तो यहां पर मेरे से lock पूछ रहा तो यहां पर मैं lock डालके इसको खोल लेता हूँ अप encryption के अंदर आपको फिर से आजाना है और यहां पर आने के बाद फिर आपको वो ही application unselect कर देना है जैसे के अभी यहां पर मैंने gallery select किया था अभी उसको मैंने unselect कर दिया तो अभी मेरा gallery से lock हड़ चुका है so friends आज किसे वीडियो में इतना ही I hope आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो यह प्लीज इस वीडियो को like जरूड करना और अगर आप मेरे चनल पर पहली बर आए थे तो प्लीज हमारे इस YouTube चनल को subscribe करके well icon जरूड दबाना कि आने वाली वीडियो को notification आप लोगों को सबसे पहले मिल सके